श्री राधा कृष्णाय नमो नमः। सर्वप्रथम मैं सर्वेश्वर भगवान श्री राधा कृष्ण के चरण कमलों की वंदना करता हूँ। आप सभी भक्तजनों को भी सादर नमस्कार करता हूँ। Shri Garga Samhita में वर्णित महारास लीला के तीन भागों वाली श्रृंखला के आज हम तीसरी कड़ी का श्रवण करेंगे। इस कड़ी में हम गोपंगनाओं के साथ भगवान श्री कृष्ण का वन विहार, रास क्रीड़ा, मानवती गोपियों को छोड़कर श्री राधा के साथ एकांत विहार तथा माननीय श्री राधा को भी छोड़कर उनका अंतर्धान होने की सुंदर कथा का श्रवण करेंगे। आज की कथा के माध्यम से हम ये श्रवण करेंगे कि किस प्रकार भगवान श्री कृष्ण गोपियों और श्री राधा के अहंकार को भंग करते हैं। आज की कथा अति ही सुंदर और रोचक है। कृपया इसका श्रवण भक्तिभाव और एकाग्रता से करें। कथा इस प्रकार से प्रारंभ होती है। नारद जी कहते हैं, नरेश्वर, इस प्रकार रमणीय कुंदवन में मालती पुष्पों के सुंदर वन में आम, नारंगी तथा नींबुओं के सघन उपवन में अनार, दाख और बादामों के विपिन में कदम्ब, श्रीफल और कुंडजों के कानन में बरगद, कटहल और पीपलों के सुंदर वन में तुलसी, कोविदार, केतकी, कदली, करील कुंज, बकुल तथा मंदारों के मनोहर विपिन में विचरते हुए श्याम सुंदर व्रज घूटियों के साथ कामवन में जा पहुँचे। वहीं एक पर्वत पर श्री कृष्ण ने मधुर स्वर में बांसुरी बजाई। उसकी मोहक तान सुनकर ब्रज सुंदरियाँ मूर्छित और विहल हो गई। राजन, आकाश में देवताओं के साथ विमानों पर बैठी हुई देवांगनाएँ भी मोहित हो गई। कामदेव के बाणों से उनके अंग अंग बिंग गए तथा उनके नीवी बंध ढीले होकर खिसकने लगे। स्थावरों सहित चारों प्रकार के जीव समुदाय मोह को प्राप्त हो गए। नदियों और नदों का पानी स्थिर हो गया तथा पर्वत भी पिघलने लगे। कामवन की पहाड़ी श्याम सुंदर के चरण चिन्हों से युक्त हो गई, जिसे चरण पहाड़ी भी कहते हैं। उसके दर्शन मात्र से मनुष्य कृतकृत हो जाता है। तदंतर राधा वल्लभ श्री कृष्ण ने नदीश्वर तथा बृहत सुनगरियों के तट प्रांत में रास विलास किया। मिथिलेश्वर वहाँ गोपियों को अपने सौभाग्य पर बड़ा अभिमान हो गया। तब श्री हरि उन सबको वहीं छोड़ श्री राधा के साथ अदृश्य हो गए। मिथिला नरेश उस निर्जन वन में श्री कृष्ण के बिना समस्त गोपंगनाएँ विरह की आग में जलने लगी। उनके नेत्र आंसुओं से भर गए और वे चकित हिरणियों की भांति इधर उधर भटकने लगी।
जैसे वन में हाथी के बिना हथनियाँ और कुरुर के बिना कुरुरिया व्यथित होकर करुण क्रंदन करती हैं, उसी प्रकार श्री कृष्ण को ना देखकर व्यथित तथा विरह से अत्यंत व्याकुल हो ब्रजांगनाएँ फूट फूट कर रोने लगी। राजन, नरेश्वर, वे सब की सब एक साथ मिलकर तथा पृथक पृथक दल बनाकर वन वन में जाती और उन्मत्त की तरह वृक्षों तथा लता समूहों से पूछती, तरुओं तथा वल्लरियों, शीघ्र बताओ, हमारे प्यारे नंद नंदन कहाँ जा छिपे हैं? अपनी वाणी से श्री कृष्ण श्री कृष्ण कहकर पुकारती थी। उनका चित्त श्री कृष्ण चरणारविंदों में ही लगा हुआ था। अतः वे सब अंगनाएँ श्री कृष्ण स्वरूपा हो गई। ठीक उसी तरह जैसे भृगंग के द्वारा बंद किया हुआ क्रीड़ा उसी के चिंतन से भृंग रूप हो जाता है, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। श्री कृष्ण की चरण पादुका से चिन्हित स्थान पर पहुंचकर गोपियाँ श्री पादुकाब्ज की शरण में गई। तदंतर भगवान की ही कृपा से उनके चरण चिन्ह के अर्चन और दर्शन से गोपियों को भगवत चरण चिन्हों से अलंकृत भूमि का विशेष रूप से दर्शन होने लगा। राजा बहुलाश्व ने पूछा, हे प्रभु, राधा वल्लभ श्याम सुंदर अन्य गोपियों को छोड़कर श्री राधा के साथ कहाँ चले गए? फिर गोपियों को उनका दर्शन कैसे हुआ? नारद जी कहते हैं, राजन, भगवान श्री कृष्ण श्री राधा के साथ संकेत वट के नीचे चले गए और वहाँ प्रियतमा श्री राधा के केश पाशों की वेणी में पुष्प रचना करने लगे। श्री कृष्ण के नीले केशों में श्री राधिका ने वक्रता स्थापित की, अर्थात अपने केश रचना कौशल से उनके केशों को घुंघराला बना दिया और उनके पूर्ण चंद्रोपम मुखमंडल में उन्होंने विचित्र पत्रावली की रचना की। इस प्रकार परस्पर श्रृंगार करके श्री कृष्ण प्रिया के साथ भद्रवन, महान खदिरवन, बिलववन और कोकिलावन में गए। उधर श्री कृष्ण को खोजती हुई गोपियों ने उनके चरण चिन्ह को देखे, जो चक्र ध्वजा, छत्र स्वास्तिक, अंकुश बिंदु, अष्टकोण, व्रज कमल, नील शंख घट, मत्स्य त्रिकोण, बाण, ऊर्ध्व रेखा, धनुष गोकुर और चंद्र के चिन्हों से सुशोभित महात्मा श्री कृष्ण के पद चिन्हों का अनुसरण करती हुई गोपंगनाएँ उन चिन्हों की धूली ले लेकर अपने मस्तक पर रखती हुई और आगे बढ़ती जाती थी। फिर उन्होंने श्री कृष्ण के चरण चिन्हों के साथ साथ दूसरे पद चिन्ह को भी देखे।
वे ध्वजा, पद्म, छत्र, जौ, उर्द रेखा, चक्र, अर्धचंद्र, अंकुश और बिंदुओं से सुशोभित थे। वे देहराज, लवलतंगा, गदा, पाठीन, शंख, गिरिराज, शक्ति, सिंहासन, रथ और दो बिंदुओं के चिन्हों से विचित्र शोभाशाली उन चरण चिन्हों को देखकर गोपियाँ परस्पर कहने लगी, निश्चय ही नंदनंदन श्री राधिका को साथ लेकर चले गए हैं। श्री कृष्ण चरणारविंदों के चिन्ह निहारती हुई गोपियाँ कोकिला वन में जा पहुँची। उन गोपंगनाओं का कोलाहल सुनकर माधव ने श्री राधा से कहा, कोटि चंद्रमाओं को अपने सौंदर्य से तिरस्कृत करने वाली प्रिय श्री राधे, अब सब ओर से गोपिकाएँ आ पहुँची हैं। अब वे तुम्हें अपने साथ ले जाएँगी, अतः यहाँ से जल्दी निकल चलो। उस समय रूप, यौवन, कौशल और शील के गर्व से गबरीली मानवती राधा रमापति से बोली। श्री राधा बोली, प्यारे श्री कृष्ण, मैं कभी राजभवन से बाहर नहीं निकली थी, किंतु आज अधिक चलना पड़ा है, अतः अब एक पग भी चलने में समर्थ नहीं हूँ। देखते नहीं मैं सुकुमारी राजकुमारी पसीने से भीग चुकी हूँ, फिर मुझे कैसे ले चलोगे? नारद जी कहते हैं, यह वचन सुनकर राधिका वल्लभ श्री कृष्ण श्री राधा के ऊपर अपने दिव्य पीताम्बर से हवा करने लगे। फिर उनका हाथ थामकर बोले, श्री राधे, अब तुम अपनी मौज से धीरे धीरे चलो। उस समय श्री कृष्ण के बारंबार कहने पर भी श्री राधा ने अपना पैर आगे नहीं बढ़ाया। वे श्री हरि की ओर पीट करके चुपचाप खड़ी रही। तब संतों के प्रिय श्री कृष्ण ने माननी प्रिय श्री राधा से कहा। भगवान बोले, माननी राधे, यहाँ अन्य गोपियाँ भी मुझसे मिलने की हार्दिक कामना रखती हैं, तथापि उन्हें छोड़कर मैं मन से तुम्हारी आराधना करता हूँ। तुम्हें जो प्रिय हो वही करता हूँ। राधे, मेरे कंधे पर चढ़कर तुम सुखपूर्वक शीघ्र यहाँ से चलो। नारद जी कहते हैं, नरेश्वर, उनके यो कहने पर प्रिया ने जब उनके कंधे पर चढ़ना चाहा, तभी स्वच्छंद गति वाले ईश्वर प्रियतम श्री कृष्ण वहाँ से अंतर्धान हो गए। राजेंद्र, फिर तो कीर्ति कुमारी राधा का मान उतर गया। वे उस महान कोकिलावन में भगवत विरह से व्याकुल हो उच्च स्वर से रुदन करने लगी। मिथिलेश्वर उसी समय गोपियों की यूथ वहाँ आ पहुँचे। श्री राधा का अत्यंत दुख जनक रोदन सुनकर उन्हें बड़ी दया और लज्जा आई। कोई अपनी स्वामिनी को पुष्प मकरंदों से नहलाने लगी, कुछ चंदन, अगूरी कस्तूरी और केसर से मिश्रित जल के छींटे देने लगी। कुछ व्यंजन और चवर डुलाकर अंगों में हवा देने लगी तथा अनुन्याय विनय में कुशल नाना वचनों द्वारा परादेवी श्री राधा को धीरज बंधाने लगी। मैथिलेंद्र श्री राधा के मुख से मानी श्री कृष्ण के द्वारा दिए गए सम्मान की बात सुनकर मानवती गोपंगनाओं को बड़ा विस्मय हुआ। इस प्रकार से रास लीला की यह कथा यही संपन्न होती है। आगे जो हुआ, जो भी लीला है भगवान की रास संबंधित, उसे हम अगली कथा में श्रवण करेंगे। कथा श्रवण करने के लिए और अपना बहुमूल्य समय देने के लिए आपको हृदय से धन्यवाद। श्री राधा कृष्णाय नमो नमः।